अच्छा स्टूडेंट, प्रीवियस वीडियो में हमने ये बोलना भूल गए थे कि question number D and question number E, okay, ये दोनों सम्स क्या रहेगा आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। ये आप लोग बनाओगे ये दोनों सम्स, ठीक है। बहुत ही सेम जैसे मैंने ए बी सी ये तीनों सम्स किया, सिमिलरली ये दोनों सम्स भी सेम तरीके का है। आप लोग इसको करके मुझे दिखाओगे, अगर नहीं आता है तो मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं पेज नंबर 178, ठीक है। तो देखो पेज 178 में क्या दिया है, यह है पेज 178। पेज 178 में दिया है फन विथ मल्टीप्लिकेशंस, ठीक है। थोड़ा फन करेंगे यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा मज़ा करेंगे कि कैसे सम्स यहाँ पे हो रहा है। Look for the pattern and take this forward. ये पैटर्न को हमें समझना पड़ेगा। देखो जीरो इंटू नाइन कितना होता है, जीरो होता है, प्लस वन कितना होता है, वन, तो zero into nine zero plus one one, तो इसके साथ अगर इसको जोड़ेंगे तो वन ही होगा, ये वन हो गया। वन इंटू नाइन कितना होता है, वन इंटू नाइन नाइन ही होता है, नाइन प्लस टू कितना होता है, इलेवन, ठीक है। मतलब फर्स्ट वन हुआ, फिर दो वन आया। अब देखो यहाँ पे ट्वेल्व इंटू नाइन कितना होता है, twelve into nine, nine to जा एटीन, कैरी वन, नाइन वन जा नाइन, प्लस वन टेन, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेल्व नाइन जा कितना हो रहा है, एक सौ आठ, ठीक है। प्लस थ्री कितना होता है, अगर प्लस थ्री करोगे तो कितना होगा, वन वन वन, तो ये वन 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 आ गया। अब देखो वन टू थ्री, देखो पहले कितना आया था, जीरो के साथ वन किया तो यहाँ पे वन आया, वन के साथ नाइन किया तो यहाँ पे वन वन हो गया, वन के बाद वन टू कर रहा हूँ तो कितना हो गया, ट्रिपल वन आ गया। अब अगर ये पैटर्न को फॉलो करेंगे, one two three into nine करेंगे तो यहाँ पे वन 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 वन, और यहाँ पे प्लस हम लोग वन एक एक करके बढ़ा रहे हैं, यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर। देखो हम लोग मल्टीप्लाई करके देखते हैं, सेम आएगा, one two three into nine, nine three जा twenty seven, carry two, nine to जा एटीन, एटीन प्लस टू कितना होता है, twenty, carry two, nine one जा नाइन प्लस टू इलेवन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके one two three into nine को मल्टीप्लाई करके कितना आया, वन वन जीरो सेवन। अब इसके साथ फोर को ऐड कर दो तो कितना होगा, one carry one one one, तो देखो आगे आइए। सिमिलरली इसी पैटर्न में अगर वन टू थ्री फोर को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे और पहले वाले फोर था अब फाइव से प्लस कर देंगे तो यहाँ पे वन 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 आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर इसको भी मल्टीप्लाई करोगे सिक्स के साथ जोड़ दोगे तो ये छः, सिक्स वन आ जाएगा, ठीक है। This is the pattern, आप लोग इसको करके भी देख सकते हो, ठीक है। देखना यहाँ पे सिक्स, सिक्स के साथ ऐड करोगे तो सिक्स वन आ जाएगा, फाइव के साथ ऐड कर रहे हो तो फाइव वन आ रहा है, फोर के साथ ऐड कर रहे हो तो फोर वन आ रहा है, थ्री के साथ ऐड कर रहे हो थ्री वन है, टू के साथ ऐड कर रहे हो तो दो वन आ रहा है, वन के साथ ऐड कर रहे हो तो वन आ रहा है, ठीक है। तो ये पैटर्न हमें समझ लेना पड़ेगा, ठीक है। Next, each letter A B C here stand for a number. यहाँ पे ए दिया है, ठीक है, बी दिया है और सी भी दिया है, ठीक है। और ए बी सी क्या अगर ए बी सी का एक नंबर है, ठीक है, ए, ए भी एक नंबर है, बी भी एक नंबर है, सी भी एक नंबर है, ठीक है, पर हमें पता नहीं है, इसलिए बोला each letter A B C here started for a number, एक नंबर है यहाँ पे, ठीक। A equals to one, then find what the number B and C will be. पहले हमें क्या बोल रहा है कि ए को वन पकड़ लो, तो देखो बी और सी का वैल्यू आपका यहाँ पे क्या आ रहा है, ठीक है। तो अगर वन पकड़ लेंगे तो कितना होगा यहाँ पे, यहाँ पे रब करके देखते हैं, one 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 one, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो one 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 into one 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 into one one one, तो कितना हो रहा है one two three two one. तो बी कितना हो रहा है देखो यहाँ पे, ये क्या है, बी है सेकंड वाला, ए के बाद बी आ रहा है, कितना हो रहा है बी कितना हो रहा है टू, ये देखो यहाँ पे टू है, सी कितना आ रहा है थ्री, ठीक है, फिर बी कितना आ रहा है टू, और ये तो ए वन है, क्योंकि हमें take A one then find what the number B and C will be. तो बी एंड सी हमें आ गया, बी कितना हुआ, B is two, C is three, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ए का वैल्यू बिठाओगे वन तो हमें बी और सी का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि सभी यहाँ पे ए ए करके दिया है, वन वन करके आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी में आते हैं, ट्रिक विथ योर एज। हम अपना एज के साथ एक ट्रिक खेल सकते हैं, राइट योर एज, ठीक है, multiply it by seven. Write your age, तो हम लोग आप यहाँ पे एज ले लेते हैं सपोज आपका टेन, ठीक है, मल्टीप्लाई इट बाय सेवन, इस टेन के साथ आपका एज, मैंने क्या पकड़ लिया आपका एज दस, अब सेवन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई इट बाय सेवन कितना हो रहा है seventy. Again multiply the answer by thirteen, ये एक आंसर आया सेवेंटीन, सेवेंटी, तो इसको थर्टीन से मल्टीप्लाई करो ठीक है, सेवेंटी को थर्टीन से मल्टीप्लाई करो तो three zero zero twenty one one zero seven, तो कितना हो रहा है जीरो वन नाइन, तो नाइन वन जीरो आ रहा है यहाँ पे, नाइन वन जीरो, ठीक है। Multiply again that answer by eleven, अब इस नंबर को इलेवन से मल्टीप्लाई करो, zero one nine zero one nine कितना हुआ जीरो वन जीरो वन, तो यहाँ पे कितना हो रहा है वन जीरो वन जीरो, ठीक है। Now look at your last answer, तो लास्ट आंसर कितना आ रहा है वन जीरो वन जीरो, ठीक है। Can you find your age in the answer? Yes, my age is here and my age is here. तो देखो मेरा एज यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने क्या दिया था दस दिया था, तो दस यहाँ पे दो बार आ गया है। How many times does your age show in your answer? It is two times, दो बार आ गया है। मेरा एज कितना बार आया है? दो बार आया है, ठीक है, यहाँ पे एक बार, यहाँ पे एक बार, ठीक है, क्योंकि वन जीरो वन जीरो है, ठीक है। You can do it, you can use this trick by using your age. आप यहाँ पे आपका एज लिख के सेवन से पहले मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, फिर मल्टीप्लाई करके जो आ रहा है उसके साथ आप थर्टीन मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, थर्टीन मल्टीप्लाई करके जो आ रहा है उसके साथ आप फिर से इलेवन मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। तो देखना आपका जो एज है वो दो बार आ जाएगा, ठीक है, आपका जो एज है वो दो बार आ जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। ये आपका पेज था 178। नेक्स्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे पेज, पेज 179।